कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में निश्चित सभी जानकारी केवल शिक्षित और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस यूट्यूब चैनल से प्राप्त किसी भी जानकारी को निवेश सलाह, वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, क्रिप्टो मार्केट के अंदर चाहे बुल मार्केट हो चाहे बेयर मार्केट हो, मार्केट कभी भी सीधी लाइन के अंदर नहीं चलता है। बुल मार्केट के अंदर भी बीच बीच में यहाँ पर हमें करेक्शन देखने को मिलते हैं, बेयर मार्केट के अंदर भी हमें बीच बीच में जंप देखने को मिलते हैं। मार्केट यहाँ पर ऐसे सीधा नहीं जाता है, मार्केट यहाँ पर कुछ इस टाइप से चलता है। यहाँ पर बुल मार्केट के अंदर हायर हाई लगाता जाता है, साथ ही साथ हायर लो लगा जाता है। तो अब यहाँ पर हम बात करें तो फिलहाल बिटकॉइन का प्राइस चल रहा है twenty seven thousand nine hundred eighty nine dollar. मार्केट कुछ दिन पहले ही थर्टी वन थाउजेंड डॉलर के आसपास चल रहा था और यहाँ पर हमें मार्केट के अंदर बत्तीस सौ तैंतीस सौ डॉलर के आसपास करेक्शन देखने को मिला। तो ये नॉर्मल करेक्शन है, ऐसे तो करेक्शन यहाँ पर बीच बीच में आते रहते। अब यहाँ पर हम एनालिसिस करें, थोड़ा लंबा एनालिसिस करेंगे डेली टाइम फ्रेम के अंदर। आज तक यहाँ पर हम छोटे छोटे ट्रेड प्रोवाइड करते थे, उसमें काफ़ी ट्रेड सक्सेस जाते थे और काफ़ी ट्रेड फेल भी जाते थे। बट इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पर बड़ा लंबा एनालिसिस करने वाले हैं। प्रीवियस टाइम जो वीडियो बनाया था वो एनालिसिस फेल हो चुका है, मैं आपको मुंह पे बता रहा हूँ। यहाँ पर कहीं ना कहीं हमारा जो एक्यूरेसी रहता है वो 90% सक्सेस रहता है और 10% कॉल हमारे फेल भी हो सकते हैं। इसलिए हम हर बार बताते हैं कि भाई डिस्क्लेमर दे रहे, क्रिप्टो मार्केट हो स्टॉक मार्केट हो, वो हाई रिस्की होता है, हाई वोलेटाइल होता है। यहाँ पर 90% ही हम एनालिसिस कर पाते हैं। आपको ओनली एजुकेशन लेना है, सपोर्ट रेजिस्टेंस दिखाना हमारा काम है, लेवल्स दिखाना हमारा काम है, बाकी आपको ओनली सीखना है। बिटकॉइन का प्राइस करंट टाइम के अंदर 27,985 डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पर हम ऐसे देखा जाए तो बिटकॉइन फिलहाल सपोर्ट एरिया के ऊपर ट्रेड कर रहा है। जैसे कि हम 2023 जब स्टार्ट हुआ था जनवरी महीने के अंदर, यहाँ पर मार्केट ने सपोर्ट बना के मार्केट ने एक जंप मारा। जंप मारने के बाद यहाँ पर बनाया रेजिस्टेंस, मार्केट आया नीचे। नीचे आने के बाद वापस यही जोन के अंदर सपोर्ट लेके मार्केट गई ऊपर, वापस से रिजेक्शन मिला, रेजिस्टेंस आया, मार्केट आई नीचे। मतलब market higher high and higher low बनाता जाता है। फिर यहाँ पर सपोर्ट लेने की बदले यहाँ पर मार्केट थोड़ा यहाँ पर वेल ने गेम खेल दिया, मार्केट को थोड़ा नीचे लिया गया, 19,500 डॉलर के आसपास आ गया। वहाँ से मार्केट उठी और वापस से यहीं जाके रेजिस्टेंस बनाया, मार्केट थोड़ा बहुत नीचे आई, अगेन यहाँ पर ट्राई किया, मार्केट को मिला रेजिस्टेंस, मार्केट वापस नीचे आ रही। तो देखो ये लाइन हमने पूरा कनेक्ट किया, रफली बताऊँ तो एक जेटली 27,700 से लेके 27,900 डॉलर के आसपास यहाँ पर उसको मिल रहा है सपोर्ट। ट्रेड करना चाहो तो आप इसको देख सकते हो, मार्केट बुलिश ही है, यहाँ पर बीच बीच में करेक्शन तो आते ही है। फिलहाल इतना कोई तगड़ा बीच में कहीं नेगेटिव न्यूज़ भी हमें देखने को नहीं मिला है। अब ये रिसेशन वगैरह चल रहा है, बट यहाँ पर मेरे को नहीं लगता कि अब उतना बड़ा इम्पैक्ट इस क्रिप्टो मार्केट को पड़ सकता है, क्योंकि मार्केट ने ऑलरेडी एक अच्छा खासा यहाँ पर मूवमेंट दिखा दिया है। अब यहाँ पर देखना ही ज़रूरी है कि क्या 27,700 डॉलर पे भी मार्केट सस्टेन कर लेता है। आपको दो दिन इंतज़ार करना पड़ेगा, ट्रेड लेना है तो भी इंतज़ार करना पड़ेगा। अगर दो दिन के बाद दो कैंडल अट्ठाईस हज़ार डॉलर के ऊपर कहीं भी सस्टेन कर लेती है, अगर अट्ठाईस हज़ार डॉलर ही हो या अट्ठाईस हज़ार वन हंड्रेड, अट्ठाईस हज़ार टू हंड्रेड डॉलर पे भी हो, तो मेरे हिसाब से यहाँ पर हमें बाउंस बैक देखने को मिल जाएगा। दो दिन इंतजार करना है, मार्केट के अंदर काफ़ी यहाँ पर हमें डंप देखने को मिला है। सत्ताईस हज़ार सात सौ, सत्ताईस हज़ार आठ सौ, सत्ताईस हज़ार नौ सौ आपका एंट्री पॉइंट हो सकता है। सत्ताईस हज़ार छः सौ डॉलर आपका स्टॉप लॉस हो सकता है। ये ब्रेकडाउन नहीं होना चाहिए, डेली टाइम फ्रेम के अंदर है, थोड़ा टाइम लगेगा।
मैं भी यहाँ पर अगर सपोर्ट ले लिया तो मार्केट का नेक्स्ट मूव धीरे धीरे करके ये हो सकता है, तकरीबन तकरीबन देखा जाए thirty two thousand, thirty two thousand two hundred dollar के आसपास। एग्जैक्ट आंकड़ा मैं आपको निकाल के बताऊँ तो नेक्स्ट मूव अगर यहाँ से पुल बैक मिला, बड़े लेवल पे बाउंस बैक देखने को मिला तो मार्केट इस जोन के अंदर कहीं जा सकती है, तकरीबन तकरीबन thirty two thousand two hundred dollar के आसपास ये जोन आपको पकड़ना है। अब अगर मैं आपको वन साइड एनालिसिस ही दिखा रहा हूँ, बट यहाँ पर अभी सपोर्ट के ऊपर टिका हुआ है, अगर उसको थोड़ा और खेलना है, नीचे लोगों को लिक्विडेट करना है, थोड़ा गुमराह करना है, तो ये सपोर्ट ब्रेकडाउन हो सकती है और तगड़ी वाली सपोर्ट इसकी आ रही है छब्बीस हज़ार सात सौ डॉलर। ट्रेड बना रहे हो तो सत्ताईस हज़ार छः सौ डॉलर पे स्टॉप लॉस लगाना है, जैसे हमने प्रीवियस टाइम के अंदर स्टॉप लॉस लगाया था और हमारा एनालिसिस एक वीडियो के अंदर फेल हुआ था, उसके अगले दिन हमारा एनालिसिस सही गया था। तो अभी यहाँ पर काफ़ी नेगेटिव बोलने वाले लोग हैं, काफ़ी पॉजिटिव, फर्क नहीं पड़ता, आपको ओनली एजुकेशन लेना है। मैं नहीं कहता हूँ कि आप ट्रेड ओपन कर लो, एजुकेशन लेना है कि भाई मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ ये सपोर्ट है, कहाँ पे स्टॉप लॉस लगा लेना चाहिए, फिर आपको खोलना है चार्ट को, आपको स्टॉप लॉस लगाना है, आपको बातें ठीक लगती है तो ही इंप्लीमेंट करना है, आपको खुद सोचना है, क्योंकि पैसा आपका है, प्रॉफिट आपका है, लॉस भी आपका है। तो ये वाला एनालिसिस बन जाता है। बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी मेरे को लगती है कि मार्केट अब यहाँ से बाउंस बैक लेना चाहिए। दो दिन इंतज़ार कर लीजिए इसके ऊपर, दो दिन यहाँ पर सस्टेन करना चाहिए। दो कैंडल अगर इसके ऊपर सस्टेन कर ली तो पुल बैक बाउंस बैक होने की पॉसिबिलिटी यहाँ पर बन जाती है। अब यहाँ पर हम बात करें डी एक्स वाई इंडेक्स के बारे में, तो इसके अंदर कोई भी इम्पैक्ट नहीं आया है, उतना बड़ा कोई जंप नहीं लग गया कि भाई मार्केट एक करेक्शन क्यों ले रहा है क्रिप्टो मार्केट। क्रिप्टो मार्केट यहाँ पर अपने हिसाब से फिलहाल चल रहा है, बट यहाँ पर हम वर्ल्ड वाइड मार्केट को देखा जाए तो वर्ल्ड वाइड मार्केट के अंदर कोई भी इम्पैक्ट नहीं है। ऐसा नहीं कि यूएस का मार्केट भी गिर रहा है, ओनली क्रिप्टो मार्केट के अंदर इम्पैक्ट आया, तो मेरे हिसाब से बहुत जल्द ये चीज़ें ठीक होगी। और कहीं ना कहीं मैंने आपको बात बताई थी कि भाई इथेरियम का ही कांड है, मतलब कि इथेरियम के अंदर जो बड़े बड़े वेल ने इथेरियम को पंप कराया, जहाँ पे वो डंप होना चाहिए था वहाँ पर उसने पंप कराया, जब वो अपग्रेड हुआ वहाँ पर जो स्टेकिंग पे लगाया हुआ इथेरियम सेल आउट होने के लिए आना था, आया नहीं। इसका मतलब ये है कि वो उन लोगों ने इसलिए पंप कराया ताकि उसको ज़्यादा प्राइस मिले, बड़े प्राइस के अंदर वो सेल आउट कर पाए, इसलिए पंप आया। और मेरे हिसाब से सेल ऑफ हुआ इथेरियम के अंदर, इसकी वजह से यहाँ पर बिटकॉइन के अंदर भी डंप आया। पहले ही दिन मैंने आपको बताया था कि अगर ये दूसरा कैंडल नीचे खुल जाता है तो हमारा एसएल जा सकता है, पॉसिबिलिटी आपको दिखा दी थी। तो एसएल गया, ऐसे तो हमारा टेन परसेंट एनालिसिस फेल ही होता है, नब्बे परसेंट सक्सेस होता है, कोई भी बंदा है। बट यहाँ पर एजुकेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे हमें पता था कि भाई इथेरियम का ये सेल ऑफ होने वाला है, तो ये तो अंदाज़ा लग गया कि भाई यहाँ पर एसएल उठ भी सकता है और सेल ऑफ हो भी सकता है। और कैंडल के बारे में भी बात की थी कि भाई दूसरा कैंडल बन गया तो फिर हम और नीचे जा सकते हैं। तो फिलहाल यूएस डॉलर इंडेक्स ये बताता है कि मार्केट अभी भी बुलिश होना चाहिए, क्योंकि ये जब जब गिरता है तब क्रिप्टो मार्केट और यूएस का मार्केट बुलिश रहता है। तो ये ऑलरेडी गिर रहा है, कहीं जंप वगैरह इसमें देखने को नहीं मिला है। अब यहाँ पर खुद देखिए कि इथेरियम के अंदर कितना बड़ा कैंडल बना हुआ है, तकरीबन दो हज़ार इक्कीस सौ डॉलर से सेल ऑफ हुआ और उन 200 डॉलर का हमें यहाँ पर डंप देखने को मिला। एक कैंडल यहाँ पर देखे और अब मैं आपको दिखाता हूँ बिटकॉइन का कैंडल। तो बिटकॉइन के अंदर आपको इतना बड़ा कैंडल देखने को नहीं मिल रहा होगा। एक कैंडल देखो, छोटा सा सेल ऑफ हुआ है। तो इथेरियम की वजह से ये मार्केट गिरा है कहीं ना कहीं। मैंने थोड़ा जांच किया, मेरे को ये लगता है कि इथेरियम की वजह से मार्केट के अंदर करेक्शन आया और वो होगा शॉर्ट टर्म के लिए। मार्केट यहाँ पर कहीं भी चकमा देके पुल बैक हो सकता है, बाउंस बैक हो सकता है, हो सके तो इग्नोर कर देना और थोड़ा सा फोकस लॉन्ग के अंदर करना, लेवरेज थोड़ा कम यूज़ करना ताकि एसएल ना जाए और लॉस कम हो और प्रॉफिटेबल अपना ट्रेड बने, लंबा लंबा आप ट्रेड को चला पाए। क्योंकि अगर आप पचास एक्स का लेवरेज ले, ले लेते हो तो वो जाना पॉसिबल हो जाता है, क्योंकि तीन सौ, चार सौ डॉलर, पाँच सौ डॉलर घुमाना एकदम पॉसिबल है, वेल के लिए आसान है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। ओल्ड कॉइन के अंदर आप बाइंग बना सकते हो अच्छे खासे ओल्ड कॉइन के अंदर। और भी मैं यहाँ पर मीम कॉइन का एक लिस्ट शेयर करने वाला हूँ। मुझे थोड़े मीम कॉइन ऐसे दिख रहे कि वो काफ़ी सस्ते मिल रहे, तो वहाँ पर आप पाँच सौ, छः सौ रुपये लगा सकते हो, हज़ार रुपये लगा सकते हो। रिस्की कॉइन होंगे तो भी अगर आप कमेंट के अंदर अभी डाल देते हो, दस लोग बता देंगे कि हाँ मीम का वीडियो चाहिए, तो आपको बहुत जल्द मीम कॉइन का वीडियो मिल जाएगा। काफ़ी सस्ते मिल रहे हैं कि भाई इसको लेना चाहिए और ये प्रॉफिट भी दे सकते हैं, पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, तो वो लोग यहाँ पर कमेंट सेक्शन के अंदर बता दें। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जो लोग नए यहाँ पर देख रहे हैं ऐसे ही कंटेंट हम बनाते रहते हैं, वीडियो को लाइक कर लेना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लेना। और हमारा second channel Hindi crypto school को भी सब्सक्राइब करके रखना, वहाँ पर हम डेली लाइव करने की कोशिश करेंगे। कल रात को भी हुआ था और आज भी मेरे हिसाब से हम लाइव वहाँ पर करेंगे।